हेलो दोस्तों, मैं Mukesh Dhingra अपने YouTube channel Desi cocktail में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो गाइस, आज मैं बात करूँगा ऐसी विस्की का जो बहुत ही फेमस है इंडिया में, क्या पूरे वर्ल्ड में फेमस विस्की है। और सेल की बात करें तो उसका इंडिया में सेकंड नंबर पर सेल है। इतना सेल है कि क्या बताऊँ, बता भी नहीं सकता हूँ कि आप उस विस्की का इतना सेल है। और जिस विस्की की मैं बात कर रहा हूँ और आज उसी विस्की का आपको रिव्यू करके बताऊँगा। और अब मैं वो विस्की जो बता बोल रहा हूँ उसका नाम है McDowell's No 1 whisky. ये सबसे बेहतरीन विस्की है और एक बजट फ्रेंडली विस्की है। इसके रिव्यू मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा। गाइस, बहुत टाइम के बाद, कम से कम 20-25 साल के बाद ये बॉटल मैंने अपने हाथ में ली है। मैं 20-25 साल से इस विस्की को छोड़ दिया है, मैंने जवानी के टाइम में पीता था। बात करूँ 84-85 की, जब मेरी शॉप थी लिंकिंग रोड में, बॉम्बे में, छोटा सा शॉप था, तो हम तीन चार फ्रेंड वहाँ बिजनेस करते थे। तो उस टाइम मैंने ये विस्की पीना चालू किया। और आपको क्या बोलूँ, 750 एम एल की बॉटल मैं सिर्फ हम सौ रुपये में ख़रीदते थे और रात को फुल इंजॉय करते थे। ये एक बजट फ्रेंडली विस्की थी और ये हमारा पॉकेट का बहुत ध्यान रखती थी। हम चार फ्रेंड यही रात को पीते थे दुकान बंद करने के बाद, जिसका रेट आपको मैंने बोला सौ रुपये में आती थी, हम शेयर करके पीते थे। बहुत ही प्यारी और बेहतरीन विस्की है। गाइस, मैं 80 और 90 के दशक की बात करता हूँ। उस टाइम फिल्म एक्टर्स लोगों का बहुत ही क्रेज़ था। और मैं लिंकिंग रोड में मेरी शॉप थी और मिथुन दा, मिथुन चक्रवर्ती की बात करता हूँ, वो हमेशा आते थे। सामने बहुत बड़ी दुकान थी शू की, बॉन बॉन शू पैलेस, वहाँ वो बूट लेने आते थे। आपने पिक्चरों में देखा होगा कि मिथुन चक्रवर्ती के बूट एक से एक होते थे, कभी रेड पहनते थे, कभी वाइट। वो शू लेने वहाँ आते थे, बहुत हैंडसम दिखते थे वो। हमारे मेरे तो फेवरेट ही थे, मेरे दोस्त लोग भी उसे बहुत लाइक करते थे। तो जिस दिन वो आते थे तो हम लोग शाम को बॉटल खोलते थे मैकडॉल, और हम लोग दो पैक मैं ज़्यादा पीता था, क्योंकि मैं मिथुन दा के देखकर खुश हो जाता कि आज मैंने मिथुन चक्रवर्ती को देखा है। तो मैं दो पैक इस मैकडॉल के ज़्यादा पीता था दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब बातें बहुत हो चुकी है, अब हम थोड़ी विस्की के बारे में बातें करते हैं। इसे बनाया है यूनाइटेड स्पिरिट लिमिटेड ने, और यूनाइटेड स्पिरिट लिमिटेड जो कंपनी है वो विजय माल्या की कंपनी है। विजय माल्या कई टाइप की विस्की उस कंपनी में बनाते थे, जैसे सिग्नेचर है, काफ़ी रॉयल चैलेंज है, काफ़ी विस्की उसमें एंटिक्विटी है, ये सब विस्की उसमें बनती थी। यूनाइटेड स्पिरिट लिमिटेड कंपनी बनाती थी और उसी ने ये विस्की का निर्माण किया। और इसमें इंडियंस के अच्छे इंडियन बार्ले यूज़ किए गए हैं और साथ में मॉल्टेड बारले यूज़ किए गए हैं, स्पिरिट्स यूज़ किया गया है और अच्छी क्वालिटी के यूज़ किए हैं, तो इसका टेस्ट भी एक बेहतरीन विस्की है। तो जो बाकी तो मैं क्या बोलूँ, और अल्कोहल वॉल्यूम इसका 42.8% है। और अगर आप इसे पूना में ख़रीदेंगे तो 750 ml की बॉटल आपको सिर्फ 600 रुपीज़ में मिल जाएंगी महाराष्ट्र में। बाकी के चंडीगढ़, दिल्ली, वहाँ तो अलग अलग रेट है, वहाँ तो आपको और सस्ती मिल जाएंगी। यहाँ महाराष्ट्र में इसका रेट 600 है 750 ml की बॉटल का, काफ़ी रीज़नेबल रेट है। तो दोस्तों अब हम नोजिंग करके देखते हैं क्या नोज बोलती है ये। कलर देखिए दोस्तों, डार्क गोल्डन कलर है, कलर तो बहुत प्यारा है। और अभी मैं इस नोजिंग करके बताता हूँ क्या बोलती है ये। एक ही भपका आया स्पिरिट का, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि अभी आदत नहीं रही ना। आजकल कैसे हम थोड़ा सिंगल मॉल्ट विस्की पीते हैं, तो इसके थोड़े आदत छूट के बाद पंद्रह बीस साल हो गए, एकदम वो भपका आया। तो इसमें से मुझे स्पिरिट्स के ही नोट्स आ रहे हैं दोस्तों, थोड़े बहुत ऐसे बारले के नोट्स मिल रहे हैं। तो चलिए अब मैं आपको थोड़ा टेस्टिंग करके बताता हूँ। ये नीट तो मैं नहीं पी के बताता हूँ क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग है, बंद कर दी पैमा, गले को बंद करेंगी और अभी आदत भी नहीं रही। तो मैं आपको थोड़ा वाटर यूज़ करके बताता हूँ क्या क्या टेस्ट बोलती है। चलिए चीयर दोस्तों। काफ़ी सालों के बाद ये विस्की हाथ में ली है और क्या बोलूँ कुछ समझ नहीं आता, बहुत ही टाइम के बाद ली है और थोड़ा सा बंद किया बस उसने गले में उतरते समय, बाकी कुछ ऐसा खास टेस्ट नहीं मिल रहा है। थोड़ा मुझे ऐसा हनी का थोड़ा नोट्स आ रहा है, थोड़ा स्वीट, बाकी ठीक है क्योंकि एक बजट फ्रेंडली विस्की है। मैं तो आपको कहूँगा, मुझे एक कमेंट में एक, एक किसी ने बोला है, अक्ष आकाश करके नाम है, उसने कहा है कि सर कौन सी बजट फ्रेंडली विस्की है मुझे बताना। तो मैं आकाश आपको बताऊँ, सबसे बजट फ्रेंडली विस्की आप जो बोल रहे हैं ना, आपके लिए यही है मैकडॉवेल नंबर 1, या फिर आप रॉयल स्टैग पी सकते हो और दूसरी एसी भी ले सकते हो, रॉयल चैलेंज है पी सकते हो। ये सब एक बजट फ्रेंडली विस्की है।
चलिए एक शायरी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। पहले प्यार फिर मोहब्बत फिर यारो ज़िंदगी, पहले प्यार फिर मोहब्बत फिर यारो ज़िंदगी, सब कुछ कर देती है कि ख़राब, फिर भी दोस्तों क्यों हम पीते हैं ये शराब। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Good bye and cheers.